स्टॉक में एक एक आपको स्ट्रेंथ देखने को मिली थी। बट अभी जो इसका सपोर्ट नीचे की तरफ खिसका है वो अट्ठारह रुपये अस्सी पैसे के आसपास में है, जो ये कंटिन्यूसली इस चीज़ को रिस्पेक्ट दे रहा और ये रिस्पेक्ट दे रहा, इसी वजह से यहाँ पे स्टॉक क्या कर रहा, सस्टेन कर रहा, मोमेंटम कर रही है। अगर आप एक लॉन्ग टर्म ट्रेडर हैं तभी ALOK INDUSTRIES पे अपना हाथ लगाएँ, अदरवाइज़ बहुत सारे स्टॉक हैं जो मैं रिव्यू करता हूँ। आपको मैंने टाटा स्टील बताया, आपको मैंने एल्कल एल्कल एमीन्स के बारे में बताया जिसने एक बहुत ज़बरदस्त प्रॉफिट आपको दिया। मैंने आज सुबह सुबह दीपक नाइट्रेट के बारे में बताया, स्टॉक पे क्या गजब की स्ट्रेंथ है। और मेरी मानिए दीपक नाइट्रेट 2000 प्लस दिखेगा इसी महीने के अंदर में। आप इस चीज़ को लिख के ले जाइए, बट मैं गारंटी नहीं दूंगा, आपको स्टॉक पे बनने के लिए नहीं कहूँगा। ये मेरा डिस्क्लेमर है, मेरा पर्सनल ओपिनियन है। मैं इस स्टॉक को बहुत पीछे से ट्रैक कर रहा हूँ। मैंने उस स्टॉक को 400 पे आपके सामने प्रेजेंट किया, मैंने उस स्टॉक को 600 पे आपके सामने प्रेजेंट किया, इवन 1000 पे, 1500 पे, 1700 पे जब रिजल्ट इसका 5 मई को आने वाला था तब भी मैंने कहा था कि 1700 रुपये पे स्टॉक को ग्रैब कीजिए। उन्नीस सौ लगभग 2000 के आसपास में उस स्टॉक ने हाई बनाया। 1989 का हाई है दीपक नाइट्रेट का। ये स्टॉक फिर से इस लेवल को अचीव करेगा। 1700 कुछ रुपये पे ये स्टॉक ट्रेड कर रहा, 1797 पे। दीपक नाइट्रेट जरूर याद रखिएगा, मैं ALOK INDUSTRIES के माध्यम से दीपक नाइट्रेट को आपके सामने कह रहा हूँ, जरूर याद रखिएगा। Deepak Nitrite one of the finest chemical company in the segment of phenol, और फेनॉल की बिक्री बहुत ज़्यादा, बहुत बाई सेल हो रहा है इस कोविड नाइन्टीन पे, because surface cleanup के लिए आपको फेनॉल चाहिए। आप हैंड को वॉश करने के लिए सैनिटाइज़र का इस्तेमाल कर सकते हैं, बट सरफेस को सैनिटाइज़र से वॉश नहीं कर सकते हैं और फेनॉल की बिक्री बहुत ज़्यादा है, इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। ALOK INDUSTRIES पे मैंने दीपक नाइट्रेट को इंक्लूड किया because stock पे स्टॉक पे आप पैसे बना सकते हैं। देखिए ALOK INDUSTRIES पे आप एक तो लॉन्ग टर्म के जो लोग हैं वही इस स्टॉक पे बनिए, अदरवाइज स्किप कीजिए ALOK INDUSTRIES को। बहुत ही एग्रेसिव ट्रेडर्स जो हैं वो इस लेवल पे इस स्टॉक को बाई कर सकते हैं। नीचे के तरफ सत्रह रुपये पैंतीस पैसे और सोलह रुपये पचास पैसे, इससे नीचे मुझे स्टॉक बिल्कुल नहीं दिखता। गारंटी के साथ कहता हूँ सोलह रुपये पचास पैसे से ये स्टॉक नीचे नहीं जाएगा, लिख के ले जाइए। बट फिर भी मैं डिस्क्लेमर में यही कहूँगा कि आप जो भी स्टॉक पे बाई सेल कीजिएगा वो आपकी खुद की एनालिसिस होनी चाहिए, because SEBI के अकॉर्डिंगली मैं आपको रिकमेंड बिल्कुल नहीं कर सकता हूँ। स्टॉक पे अगर बहुत ज़्यादा मोमेंटम आई तो इक्कीस रुपये पचास पैसे के ऊपर ये स्टॉक नहीं जाएगा। इस चीज़ को लिख के ले जाइए। तो शॉर्ट टर्म में जो स्टॉक पे बन रहे हैं वो इक्कीस रुपये पचास पैसे के आसपास में अपना प्रॉफिट बुक करते जाइएगा। स्टॉक में मोमेंटम तभी आएगी जब इसके आ, कुछ गुड न्यूज़ आएंगे, और अभी गुड न्यूज़ के कोई चांसेस नहीं है। स्टॉक प्ले करेगा कहाँ से कहाँ तक, तो इस चीज़ को लिख के ले जाइए कि अट्ठारह रुपये अस्सी पैसे से ये स्टॉक उन्नीस रुपये पचास पैसे, बीस रुपये और इक्कीस रुपये पचास पैसे के बीच में प्ले करेगा अगले एक से डेढ़ महीने के तक। अगर कोई गुड न्यूज़ आ जाती है तो फिर स्टॉक को कोई रोक नहीं सकता है और स्टॉक पे मोमेंटम आएगी जो स्टॉक को चौबीस चौबीस रुपये तक ले जा सकता है। इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा कि टेक्सटाइल इंडस्ट्री पे कुछ खबरें थी जिसके वजह से ट्राइडेंट पे भी आपको अच्छी तेज़ी देखने को मिली है। नौ दस परसेंट ट्राइडेंट का शेयर चला। सुबैक्स ऑलरेडी अ मल्टी बैगर, मैंने उस स्टॉक को बारह रुपये से आपके पास में प्रेजेंट किया था और मैंने कहा था अगर आप एक रिस्की ट्रेडर्स हैं तो सुबैक्स को खरीद के जाइए। आठ सौ रुपये का हाई है उस स्टॉक का, एक IT company है जो आज सिक्सटी थ्री रुपीज़ पे ट्रेड कर रहा। मैंने तेईस रुपये पे आपके साथ, आपके सामने उसे प्रेजेंट किया, मैंने थर्टी सिक्स रुपीज़ पे आपके सामने प्रेजेंट किया, मैंने उसे फोर्टी रुपीज़ पे आपके सामने प्रेजेंट किया, इवन फिफ्टी फाइव पे भी प्रेजेंट किया, अभी सिक्सटी फाइव पे वो स्टॉक ट्रेड कर रहा। तो अगर आपने उस स्टॉक पे बने हैं तो डेफिनेटली आपको थोड़ा-थोड़ा प्रॉफिट बुक करके रखना चाहिए और फिर नीचे के लेवल्स पे उसे ग्रैब कर लीजिए। और लॉन्ग टर्म वालों के लिए एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है सुबैक्स पे। रिस्की है बट रिवॉर्ड बहुत ज़्यादा है। रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो अगर आप अगर आप देखेंगे तो सुबैक्स पे रिस्क और रिवॉर्ड में बहुत बड़ा फ़र्क है, because आठ सौ रुपये का ये स्टॉक और मैनेजमेंट की कमेंट्री बहुत तगड़ी है, तो आने वाले टाइम में आपको बहुत सारी चीज़ें देखने को मिल सकता है। मैं इस वीडियो के माध्यम से तीन स्टॉक को कवर किया हूँ, तो ये ना सोचिएगा कि मैंने ALOK INDUSTRIES को सिर्फ कवर किया। ALOK INDUSTRIES जो लॉन्ग टर्म के ट्रेडर्स हैं वही बाय सेल कीजिए, अदरवाइज स्किप कीजिए। Lots of stocks are there in the stock market और N S E, B S E पे बहुत सारे काउंटर्स हैं जो मैं आपको धीरे-धीरे करके प्रेजेंट करता हूँ। तो ALOK INDUSTRIES पे सिर्फ लॉन्ग टर्म के लिए ये वीडियो है, शॉर्ट टर्म के लिए कोई भी जगह नहीं है।